हेलो, नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं जिस तरह से होटलों में बनता है चावल फ्राई, उस तरह से तो हम लोग घर पे भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल में चावल लिए हैं, उस चावल को अच्छे से धुल करके और उसमें पानी डाल करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। अब इसके बाद हमने गैस पे पानी रखा है, उस पानी में नमक डाल दिए हैं और उसमें डालेंगे सोया चंक्स और इनको हम इसमें उबाल लेंगे। अब इसके बाद हम मिक्सी जार है, उसमें लिए हैं टमाटर, अदरक, लहसुन और लाल मिर्चा। देखिए लाल मिर्चा को हमने गर्म पानी में भिगो के रखा हुआ था जिससे वो नरम हो जाए और बारीक पेस्ट बन जाए। तो इसको हमने इसमें डाल दिया है। अब इसको ढक्कन लगा लेंगे और इसको पीस लेंगे। देखिए हमने एकदम फाइन पेस्ट तैयार किया है। अब इसके बाद हमने कुछ सब्जियाँ लिया है। देखिए हमने ये लाल शिमला मिर्च है, प्याज है, हरी शिमला मिर्च है और एक गाजर के है और बीन्स है। इन सबको हमने बारीक छोटा छोटा काट लिया है। अब देखिए सोया चंक्स हैं जो हमारे पूरे अच्छे से पानी में भीग चुके हैं। अब ठंडा हो गया है, इसको हम अच्छे से निचोड़ लेंगे, निचोड़ के रख लेंगे इसको। अब इसके बाद जो हमने चावल को रखा था आधे घंटे के लिए भिगोकर, उसको हम पानी निकाल लेंगे। पानी निकाल करके उसको हम अब एक कुकर में पानी गरम किया है, उसमें डाल देंगे। कुकर में हमने डाल दिया है सब चावल को। अब इसको हम दो मिनट के लिए ढक देंगे जिससे चावल उसमें पक जाए। अब इसके बाद एक कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। मैंने सरसों का तेल लिया है। अब इनको हम इस तरह से घुमा करके पूरे कढ़ाई में फैला देंगे। अब ये कढ़ाई में जो तेल है गर्म हो गया है, डाल देंगे सोया चंक्स। अब इनको हल्का सा भुनना है। तो देखिए इस तरह से भून कर हम इसको अब निकाल लेंगे। अब इस, इसके बाद इसी कढ़ाई में हमने थोड़ा तेल डाल दिया। तेल गरम जब हो गया तो इसमें डाल दिए हैं जो हमने पीसे थे मसाले, उनको इसमें डाल दिए हैं और इनको अब हम मिला लेंगे। तो इनको मिला कर के इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चीनी और इनको भी हम मिला लिए हैं। अब इसमें डाल दिए हैं थोड़ा सा टोमेटो सॉस।
अब इन सबको हम अच्छे से मिला करके चटनी देखिए हमारी तैयार हो गई है। अब इन चटनी को थोड़ा सा हम कटोरी में निकाल लेंगे और जो थोड़ा सा रहेगा उसमें डाल देंगे सोया चंक्स। अब इनको अच्छे से मिला लेंगे, पूरा कवर कर देंगे इस पर देखिए तो इस पर पूरा लग गया है जो भी चटनी है। अब इसको हम को चला कर रख देंगे। इसके बाद देखिए चावल हमारे पक गए हैं। चावल को हमने पूरी तरह अच्छे से नहीं पकाया है तो थोड़ा हल्का सा कच्चा रहना चाहिए चावल, बहुत नहीं पकाना है, नहीं तो चावल टूट जाएँगे। अब इनमें हम देखिए थोड़ा सा हमने कच्चा छोड़ा है। अब इसके बाद इसमें डाल देंगे पानी चावल में। पानी डाल करके इसको हम एक छलनी में छान लेंगे और इनको छान करके इसको रख देंगे फैला करके कि जिससे पूरी तरह से ठंडे हो जाएँ। इसके बाद एक कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। अब तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डाल देंगे कटे हुए बारीक प्याज और जितनी भी हमने सब्जियाँ काट के रखी हुई थी उन सबको डाल देंगे। अब इनको चला लेंगे। थोड़े मटर हैं इसको भी हम डाल दिए हैं। अब इन सबको हम चला लेंगे। और इनको हाई फ्लेम पे ही पकाना है। अब इसमें डाल दिए हैं एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच गरम मसाला और थोड़े से इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि नमक हमने चटनी में भी डाल दिया है और सोया चंक्स में भी हमने नमक डाल के उबाला था, इसीलिए ध्यान रखें नमक थोड़ा ही डालें, नहीं तो नमक तेज हो जाएँगे। इसके बाद हमने जो चटनी यानी मसाले हमने बना के रखे हैं उसको इसमें हम डाल दिए हैं और इनको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसके बाद जो हमने सोया चंक्स को फ्राई करके रखा है उसको मिला दिया है। अब इन सबको हम अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे जो चावल हमने छान के रखा है उसको। अब इनको अच्छे से मिला लेना है हल्के हाथों से। तो देखिए हमने मिला लिया है और हमारी चावल फ्राई होटल वाली तैयार हो गई है। तो देखिए तो कैसी लगी ये रेसिपी, आप लोग please like share and subscribe कर दीजिएगा। Thank you everyone.